दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग ये सीखेंगे कि आप अपने कंप्यूटर का या अपने लैपटॉप का background किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको कुछ करना नहीं है, ये काफ़ी इजी है दोस्तों। जस्ट जैसे कि ये जो background आपको दिख रहा है, ये जो मैंने background अपने लैपटॉप का लगाया हुआ है दोस्तों, जस्ट इसे हमें चेंज करना है। तो इसके लिए दोस्तों जो कोई भी आपको इमेज अच्छी लगती है, जो कुछ भी आपको background रखना है, पहले तो उसका इमेज आपको अपने कंप्यूटर में ले लेना है दोस्तों, ठीक है। तो मैं मेरे कंप्यूटर के अंदर देख लेता हूँ कि मेरे पास कौन-कौन सी इमेजेस है और इसको मैं किस तरीके से अपने background के ऊपर अप्लाई कर सकता हूँ। तो देखिए दोस्तों, दिस कंप्यूटर के ऊपर मैं क्लिक करूँगा, मैं इसके ऊपर डबल क्लिक किया, इसे मैं बड़ा कर देता हूँ, मैक्सिमाइज़ कर देता हूँ और उसके बाद मेरे कंप्यूटर के अंदर मैंने कौन-कौन सा इमेजेस रखे हुए हैं उसके ऊपर वो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। तो मैं डाउनलोड के ऊपर क्लिक करूँगा दोस्तों, डाउनलोड के ऊपर डबल क्लिक किया और फिर यहाँ से जो कुछ भी इमेजेस हैं सब मीन्स एक लाइन में सीक्वेंस में है, इसे मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, एक एक बड़े आइकॉन के व्यू में मैं इसे कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, व्यू के ऊपर अगर आप जाओगे तो यहाँ पर लार्ज आइकॉन्स पे आपको क्लिक करना है दोस्तों, ठीक है। लार्ज आइकॉन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जितने भी इमेजेस हैं वो सारे के सारे आपको इसमें से दिखने लग जाएंगे। अब इसमें से आपको कौन सा इमेज आपको सेलेक्ट करना है जो कि आपको background पे रखना है। तो देखिए दोस्तों, ये ब्रिस्ट बोल करके ये जो है, एक बार इसे मैं ट्राई करके दिखाता हूँ आपको कि ये किस तरीके से मैं रख सकता हूँ। और ये भी एक काफ़ी अच्छा थ्रिम्बल है यूट्यूब ये वाला, तो इसे मैं एक बार रख के दिखाता हूँ। ब्रिस्ट वाला तो अभी रखेंगे हम लोग, ठीक है। ये इसके ऊपर क्लिक करना है, जस्ट ये जो है इमेज के ऊपर जस्ट आपको क्लिक करना है। सबसे पहले तो राइट क्लिक करना है आपको इमेज के ऊपर। राइट क्लिक करने के बाद आपका जो इमेज है वो सेलेक्ट हो गया है। अभी इसके ऊपर लेफ्ट क्लिक करना है आपको, माउस का माउस का लेफ्ट क्लिक करने के बाद आपको इसमें set as set as background, set as desktop background के ऊपर आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सेट एज डेस्कटॉप background, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपका जो ये जो इमेज है एक्चुअली अभी आप डेस्कटॉप का आपका background ये बन चुका है। तो क्यों ना चलो अब इसे एक बार हम लोग देख लेते हैं हमारे डेस्कटॉप पे ये बना है कि नहीं बना है। तो इसे मैं मिनिमाइज़ करूँगा और आप लोग देख सकते हैं दोस्तों ये मेरे डेस्कटॉप के ऊपर किस तरीके से जो मैंने इमेज सेलेक्ट किया था वो अभी मेरे डेस्कटॉप का background बन गया है दोस्तों। मैं आपको एक दो इमेजेस और भी चेंज करके दिखा देता हूँ दोस्तों। तो उसके लिए आपको वही सेम प्रोसेस करना है, जस्ट आपको दिस पीसी के ऊपर जाके क्लिक करना है और इसे मैक्सिमाइज़ करना है। मैक्सिमाइज़ करने के बाद आपको डाउनलोड में जाना है, जो कुछ भी आपके कंप्यूटर के अंदर जो कुछ भी डाउनलोडेड इमेजेस हैं वो आपको डाउनलोड में मिल जाएंगे। अदरवाइज़ अगर आप कुछ एक्स्ट्रा डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको पहले तो आपके कंप्यूटर में वो चीज़ लेके आना है, उसके बाद आप उसके ऊपर वो इमेज को ओपन कर सकते हैं। तो इसमें से एक्चुअली वो इमेज कौन सा है और कौन सा इमेज अच्छा लगेगा ये मुझे दिख नहीं रहा है, इसके लिए मैं इसे व्यू में इसे बड़े फाइल्स कर लेता हूँ सबसे पहला तो। तो उसके लिए दोस्तों मुझे खाली स्पेस में कहीं पर भी लेफ्ट बटन दबाना है, मुझे व्यू का एक ऑप्शन आ जाता है। व्यू के ऊपर मैं क्लिक करने के बाद या माउस को माउस का कर्सर लेके जाने के बाद यहाँ पर मुझे और भी कुछ ऑप्शंस दिख जाते हैं। जस्ट मुझे मीडियम आइकॉन पे क्लिक करना है या फिर लार्ज आइकॉन पे क्लिक करूँगा तो अभी भी हो जाएगा। तो मीडियम आइकॉन पे मैंने क्लिक किया, तो देख सकते हैं यहाँ पर कई इमेजेस आ गए हैं। एक काम करता हूँ, ये अभी भी छोटे लग रहे हैं, मैं लार्ज आइकॉन पे क्लिक किया तो लार्ज आइकॉन पे ये थोड़े बड़े हो गए हैं। और भी अब मैं यहाँ पर जो भी मुझे आ, सही लगता है वो मैं इमेज यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मैं एक इमेज कोई भी सेलेक्ट करता हूँ। देखिए दोस्तों ये वाला एक इमेज है, ये भी मेरे स्क्रीन पे काफ़ी अच्छा फिट हो जाएगा मेरे ख्याल से। तो मैं इसे सबसे पहला तो इसे तो राइट क्लिक दबा के क्लिक करना है, उसके बाद लेफ़्ट क्लिक दबाने के बाद आपके सामने ये पूरा का पूरा एक ऑप्शन ओपन हो जाता है कि आपको ये इमेज के साथ करना क्या है, ठीक है। तो मुझे जस्ट इसे background में सेलेक्ट करना है, background ये इमेज जो है वो मुझे background इमेज रखनी है। तो set as a background image में मैंने क्लिक किया तो अभी इसे मिनिमाइज़ करके देख लेते हैं एक बार। देखिए दोस्तों ये मेरे कंप्यूटर का अभी background इमेज बन चुका है दोस्तों। तो आप लोग कुछ इस तरीके से आपका background इमेज चेक कर चेंज कर सकते हैं अपने कंप्यूटर और अपने लैपटॉप के लिए दोस्तों। जस्ट आपका जो विंडो टेन है या तो उसके लिए आपको यहाँ पर दिस पीसी लिखा रहेगा। अगर आपका विंडो सिक्स है, windows 7 है, विंडो एट है तो यहाँ पर आपको माई कंप्यूटर यहाँ पर लिखा हुआ रहता है। तो जस्ट आपको आपके डाउनलोड से इमेज सेलेक्ट करना है और सेट एज ए background पे क्लिक करना है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को LIKE कीजिए और मेरे चैनल को SCRIBE कीजिए। फिर मिलते हैं अगली बार एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।